दिल्ली NCR वालों पर महंगाई की एक और मार पड़ी है प्यास के आसमान छूते दामों के बीच अब दूद की कीमतों में भी इजाफा हो गया है अमूल और मदर्डेरी दोनों ने दूद के दाम में बढ़ोत रिकी है महंगाई की इस नई किष्ट में लोगों को टोकन तथा पॉली पैक दोनों तरह के दूद के लिए दो से तीन रुपे ज़ादा देने पड़ रही है पहले सितंग हाली में गुजारा कर रहे लोग इस फैसले से नाराज है प्याज और पेट्रोल के बाद अब आपकी सुबह की चाय भी महंगी हो जाएगी दिल्ली NCR समय देश के कई हिस्सों में दूद के दाम अमूल और मदर डेरी ने बढ़ा दिये एक लीटर में जो दूद का पैकिट था उसमें अब दाम तीन रुपए ज़्यादा बढ़ गए है और ऐसे में हम यहाँ पर आए हैं तमाम केस्टमर हमारे साथ है सर एक लीटर में तीन रुपए का दूद का प्राइज बढ़ा आया कैसे देख रहा है भाई हर एक शीज का दाम बढ़ रहा है मोदी जी हैं तो सब कुछ मुमकिन है कब तक चलेगा ये कुछ भी नहीं पता लेकिन तीन रुपए की महंगाई की मार बहुत जबरदस्त है प्याज, पेट्रोल और सब कुछ यहां तक की सिक्षा, सिक्षा पर भी आंदोलन चली रहा है तो पूरा देश सुलग रहा है इसमें तीन रुपए का तो मतलब मोदी जी से ही पूछा जा सकता देखे एक आध रुपए बढ़ता था पहले तो लोग माइड नहीं करते थे लेकर तीन रुपए तो यह बहुत जादा हो गया है इस टू मच तो इतना नहीं बढ़ना चाहिए यह तो हमारे जो बजट है अस पर बहुत बड़ी मार है दोनों कमपनियों ने दाम बढ़ाय जाने की कई कारण गिराए है लेकिन आम लोग परिशान हैं तो कि हर जरूरत की चीज महंगी हो रही है ऐसे में उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि वो अपने खर्टे कैसे पूरे करें इस वक में मदर डेरी पर मौदूद हो और मदर डेरी पर जो है इक तरह से कहा जाए आम तोर पर सर्दी के मौसम में दूद की कीमते घड़ती है लेकिन इसमें बढ़हूतरी देखी जा रही है और तो और एक साल में यह दूसरा मौका है जब दिल्ली एंसियार में दूद के दाम बड़े है झाल झाल